हलो दोस्तो आज का टॉपिक डिफरेंस बेट्वीन क्रूज मेजाईल और बैलेस्टिक मेजाईल के बारे में हैं इससे पहले वीडियो में हमने बात की थी डिफरेंट टाइफ ओफ मेजाईल के बारे में क्रूज मेजाईल सेल्फ काइडेंट मेजाईल होती है जो अपने आपको काइड करके टार्गेट को हिट कर लिए जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं बैलेस्टिक मेजाईल को प्रॉजेक्ट टाइल मोशन में लाँच किया जाता है और इसमें डिफरेंट टाइफ ओफ बुसस लगे होता है बैलेस्टिक मेजाईल में सेल्फ काइडेंट सिस्टम्स नहीं होती दूसरा most important difference between cruise missile और ballistic missile की यह है कि cruise missile के motors burn होते रहते हैं जब तक कि वो target को hit ना कर दे बट ballistic missile में ऐसा नहीं होता ballistic missiles में different type of boosts लगे होते हैं जो अपने boosting stage के बाद वो missile से अलग हो जाते हैं तो हम देखते हैं तीसरा most important difference between cruise और ballistic missile की cruise missile की speed बहुत कम होती है क्योंकि उसे self-guide करना होता है और इसकी speed तब बढ़ती है जब यह target के बहुत करीब होता है ballistic missile की speed बहुत ही जादा होती है इसके terminal stage पे और इसलिए इसे guide करना बहुत मुश्किल हो जाती है तो अब हम देखते हैं चोंथा most important difference between cruise missile और ballistic missile cruise missile बहुत कम altitude की उड़ने की capability रखती है इसके वज़े से इसलिए radar पे कम detection होती है जबकि ballistic missile high altitude पे उड़ती है जिसके वज़े से वो radar में ज़ादा detectable है तो दोस्तों ये थी हमारी cruise missile और ballistic missile की four most most important difference अगर आप कोई difference कमेंट करना चाहते हैं तो आप कमेंट section में कर सकते हैं आपकी कमेंट हमारे लिए बहुत वैलियोबल है don't forget to subscribe